तो आज हम बनाने वाले हैं चिकन पान पीज़ा अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आएगी तो लाइक करना न भूले चिकन पान पीज़ा बनाने के लिए हमें चाहिए 350 ग्राम्स चिकन, चिकन के हमने ऐसे लॉंग पीसस कर लिये है 1 टिक का मसाला 1 टी स्पून गरम मसाला पाउडर 1 टी स्पून ब्लाइक पेपर पाउडर या काली मिर्च का पाउडर 1 टी स्पून सॉल्ट 1 टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर 1 टेबल स्पून लेमन जूस वन टेबल स्पून जिंजर गालिक पेस्ट या अदरक लसन का पेस्ट और हाफ टेबल स्पून ओईल अब सबसे पहले हम ये सारे इंग्रीडियन्स चिकन में डाल के उसे मैरिनेट करेगे अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करके एक गंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देंगे पीजा टॉपिंग बनाने के लिए हमें चाहिए एक स्लाइस्ट कैपसिकिम या शिम्या मिर्च एक स्लाइस्ट अनियन मॉजरेला चीज दो टेबल स्पून पीजा सॉस वन टेबल स्पून बार्बिक्यू सॉस हाफ कप बॉल स्वीट कॉन वन टीजपून बेसिल वन टीजपून ओरेगैनो और वन टीजपून थाइम हर्ब्स अब एक नॉन स्टिक पैन में हम एक टेबल स्पून ओईल गरम कर लेंगे इसमें हम एड करेंगे मैरिनेट चिकन इसे हम 10 से 12 मिनिट तक मेडियम फ्लेम पे अच्छी तरह से पका लेंगे अब चिकन पक चुकी है अब हम चिकन को एक बोल में निकाल लेंगे इसमें हम एड करेंगे बाबीक्यू सॉस ओरेगैनो थाइम और बेसल हर्ब्स इसे हम अच्छे तरह से मिक्स कर लेंगे अब एक नॉन स्टिक पैन में पीजा ब्रेट को रखें पैन में रखकर ही हम पीजा ब्रेट के ओपर टॉपिंग्स आड करेंगे पीजा सॉस दाल कर उसे अच्छे तरह से स्प्रेट कर लें फिर थोड़ा चीज आड कर दें ताके जो स्टफिंग है वो अंदर से भी थोड़ी चीजी टेस्ट करें इसके बाद हम एड करेंगे चिकन अब इसमें हम एड करेंगे अनियंज और फिर हम एड करेंगे शिम्ला मिर्च इसमें हम थोड़े से स्वीट कौन्स भी आड कर देंगे फिर उपर से हम दालेंगे ग्रेट चीज आपको जितना चीज पसंद है आप उसे साब से चीज दाल सकते हो अब लो फ्लेम पे 5-7 मिनिट तक लिड कवर करके हम पीजा को पकने देंगे देखिए इस तरह से आपका चीज मेल्ट हो जाना चाहिए और ये हो गया है हमारा चिकन पैन पीजा तयार अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो ज़रूर ट्राइ करें अपना फीड़बैक कमें सेक्शन में दें और चानल सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक ये झाल झाल